दोस्तों स्वागत है आप सभी का Bihar समाचार में। दोस्तों चलिए Bihar के बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं।
बड़ी खबर, Bihar में अब वाहनों के प्लेट पर जाति लिखा मिला तो होगा जुर्माना, मिलेगी सजा। जी हाँ, अब वाहनों के नंबर प्लेट पर जाति लिखकर चलाना लोगों को महंगा पड़ेगा। नंबर प्लेट पर जाति लिखने वालों के खिलाफ परिवहन विभाग ने कड़े कदम उठाने का आदेश दिया है। एक जनवरी से बाज़ाब्ता अभियान चलाकर कार्रवाई के आदेश दिए गए हैं। जिला आयुक्त के आदेश के बाद नंबर प्लेट पर जाति लिखने वालों के खिलाफ सख्ती से कार्रवाई करने का आदेश दिया गया है। उन वाहनों को सीज करने के साथ ही जुर्माना भी करने का आदेश दिया है। चेकिंग में दोबारा पकड़े जाने पर उन वाहनों पर दोगुना जुर्माना की कार्रवाई की जाने की आदेश दिया गया है। वहीं तीसरी बार पकड़े जाने पर उनके खिलाफ थाने में मुकदमा दर्ज कराने का आदेश दिया गया है। साथ ही कार्रवाई में मुख्यालय को अवगत भी कराने का आदेश दिया गया है। परिवहन विभाग के मुताबिक वाहनों के नंबर प्लेट पर नंबर के अलावा कुछ भी नहीं लिखा जा सकता है। खबर, Bihar में कोरोना का हाइब्रिड वेरिएंट एक साथ ओमिक्रॉन और डेल्टा का मिल रहा है गुण, नए वेरिएंट का पता लगाने में जुटी है टीम। जी हाँ, देश में कोरोना की बढ़ती रफ्तार के बीच Bihar में हाइब्रिड वेरिएंट का खतरा है। patna के इंदिरा गांधी आयुर्विज्ञान संस्थान में विदेश से आए बत्तीस संक्रमितों के सैंपल की जीनोम सीक्वेंसिंग में एक सैंपल में यह खतरा मिला है। संस्थान के चिकित्सा अधीक्षक डॉक्टर मनीष मंडल ने बताया कि यह कोरोना का कोई हाइब्रिड या नया वेरिएंट हो सकता है, क्योंकि इसमें डेल्टा और ओमिक्रॉन दोनों के गुण पाए गए हैं। अब एक्सपर्ट स्टडी में इस नए वेरिएंट का पता लगाने में जुटे हैं। आईजीआईएमएस के साइंटिफिक तह तक पहुंचने में लगे हैं। बड़ी खबर, सरकारी स्कूल के बच्चों के फिर दूरदर्शन पर लगेगी पाठशाला। जी हाँ, राज्य के प्रारंभिक स्कूलों में पढ़ने वाले करीब दो करोड़ बच्चों के लिए खुशखबरी है। कोरोना संक्रमण के चलते भले ही उनके विद्यालय बंद है और मसाव कक्षा में उन्हें पढ़ाई नहीं पा रहे हैं, लेकिन जल्द ही टेलीविजन पर उनकी पढ़ाई आरंभ हो रही है। जी हाँ, दूरदर्शन पर सरकारी स्कूलों के बच्चों की पाठशाला फिर से लगाने को लेकर शिक्षा विभाग ने तैयारियां आरंभ कर दी है। इसके लिए डीडी Bihar से टाइम स्लॉट की मांग की जा चुकी है। Bihar शिक्षा परियोजना परिषद के राज्य परियोजना निदेशक श्रीकांत शास्त्री ने सोमवार को पूछे जाने पर इसकी पुष्टि की है। उन्होंने कहा कि दूरदर्शन पर समय लेने की कोशिश की जा रही है। समय मिलते ही शेष अन्य तैयारी करके टीवी के माध्यम से बच्चों की पढ़ाई शुरू कर दी जाएगी। बड़ी खबर, Bihar में मुफ्त राशन देने में आनाकानी पर सीधे करें इस नंबर पर फोन, तुरंत होगी कार्रवाई। जी हाँ, अगर किसी राशन कार्ड धारक को खाद्यान्न सुरक्षा योजना से अनाज या प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्य योजना के जरिए मुफ्त अनाज लेने में दिक्कत आ रही है तो वह इसकी शिकायत एसडीओ दफ्तर में कर सकता है। इसके अतिरिक्त वह इस टोल फ्री नंबर one eight double zero three four five six one nine four एवं वन नाइन सिक्स सेवन पर भी कर सकता है। खाद्य एवं उपभोक्ता संरक्षण विभाग के सचिव विनय कुमार के मुताबिक गरीबों के लिए लागू प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत यदि जन वितरण प्रणाली की किसी दुकान में मुफ्त राशन देने में आनाकानी की शिकायत मिली तो सख्त कार्रवाई करनी होगी।
Bihar में लक्षण नहीं तो कोरोना जांच नहीं, एंटीजन में पॉजिटिव तो आरटीपीसीआर की जरूरत नहीं, टेस्ट के लिए नहीं रुकेगा इलाज, पढ़िए नई गाइडलाइन। जी हाँ, Bihar में कोरोना जांच को लेकर अब नई गाइडलाइन जारी कर दी गई है। इस गाइडलाइन के तहत अब बिना लक्षण वाले मरीजों की जांच नहीं होगी। अस्पताल में भर्ती मरीजों को भी एक ही बार कोविड जांच कराई जाएगी। दूसरी लहर में जांच पर फोकस था, लेकिन पहली बार तीसरी लहर में जांच को सीमित किया जा रहा है। Bihar सरकार का कहना है कि ऐसा कम्युनिटी स्प्रेड के कारण किया जा रहा है। 2021 में दूसरी लहर के दौरान जांच के लिए टारगेट दिया जाता था और उसी टारगेट को लेकर गड़बड़ी भी सामने आई है। सीएम Nitish Kumar ने राज्य में एक दिन में दो लाख जांच कराने का निर्देश दिया था।
नई गाइडलाइन के मुताबिक जांच की व्यवस्था Bihar में अब अपनी मर्जी से नहीं की जाएगी। बिना लक्षण वालों की जांच नहीं की जाएगी और कोई विशेष मामला नहीं है तो अगर एंटीजन पॉजिटिव पाया गया तो आरटीपीसीआर की जरूरत नहीं होगी। साथ ही अस्पताल में भर्ती मरीजों का केवल एक ही बार कोरोना जांच किया जाएगा। अस्पतालों की ओपीडी में मरीजों की कोरोना जांच नहीं कराई।
साथ
साथ ही ऐसे लोगों की जांच होगी जो ऐसे देश की यात्रा पर जा रहे हैं जहां जांच जरूरी है। अपने देश में यात्रा के दौरान जांच जरूरी नहीं होगी। गंभीर बीमारी वाले कोरोना संक्रमित के संपर्क में आते हैं तो उनकी टेस्टिंग होगी।
खबर, Bihar में आज से बढ़ेगी और सख्ती, बढ़ते कोरोना संक्रमण को देखते हुए डीएम को दिए गए आदेश। जी हां, कोरोना गाइडलाइन को लेकर राज्य भर में गुरुवार से सख्ती और बढ़ाई जाएगी। गाइडलाइन का सख्ती से अनुपालन हो रहा या नहीं, इसकी जांच को सभी जिलों में तीन दिनों का विशेष जांच अभियान चलाया जाएगा। आपदा प्रबंधन समूह की बैठक में मुख्य सचिव आमिर सुबहानी के निर्देश के बाद गृह विभाग ने सभी जिलों के डीएम, एसएसपी व एसपी को इस बाबत आदेश जारी कर दिया है। तीन दिनों तक चलने वाले विशेष अभियान में सड़कों, दुकानों, वाहनों, अस्पतालों, पुलिस लाइन एवं जेलों सहित अत्यधिक भीड़ भाड़ वाले स्थानों पर मास्क पहनने की जांच की जाएगी। मकर संक्रांति को लेकर घाटों व अन्य संभावित स्थानों पर भी विशेष सतर्कता बरतने को कहा गया है। इसके साथ ही प्रशासन के स्तर से जागरूकता का प्रसार भी किया जाएगा। बड़ी खबर, किशोरों के टीकाकरण में बक्सर अव्वल, patna उनतीसवें पायदान पर, जाने अन्य जिलों का हाल।
जी हाँ, Bihar में 15 से 17 वर्ष के अब तक 26 फीसदी किशोरों को कोरोना टीके की पहली डोज लग चुकी है। पूरे Bihar में तिरासी लाख छियालीस हजार किशोरों को टीका दिए जाने का लक्ष्य है। इसमें अब तक बाईस लाख एक हजार पाँच सौ तिरपन किशोरों को पहली डोज दी जा चुकी है। Muzaffarpur में अब तक तेईस फीसदी किशोरों को कोरोना टीका लग गया है।
है।
स्वास्थ्य विभाग की जारी रिपोर्ट के अनुसार किशोरों के टीकाकरण में पूरे सूबे में पहले स्थान पर बक्सर और दूसरे स्थान पर पूर्वी चंपारण जिला है।
वह है।
राजधानी patna उनतीसवें पायदान पर है। किशोरों का टीकाकरण तीन जनवरी से शुरू किया गया है।
है।
आपको बता दें कि बक्सर में उनचालीस दशमलव नवासी प्रतिशत और पूर्वी चंपारण में छत्तीस प्रतिशत किशोरों को टीका दिया जा चुका है।
अगली बड़ी खबर, patna में अब घर में लगेगी कोरोना की वैक्सीन, टेस्ट व दवाई, तेईस मेडिकल टीम तैयार। जी हाँ, कोरोना की तीसरी लहर में patna जिले में एक्टिव केस की संख्या करीब ग्यारह हजार पहुंच गई है, लेकिन अस्पताल में भर्ती होने वालों की संख्या मात्र एक प्रतिशत है। अस्पतालों में नहीं आने वाले कोविड मरीजों के घर पर उपचार, जांच और वैक्सीन लगाने की नई व्यवस्था की गई है। बुधवार से जिले के सभी तेईस प्रखंडों में मोबाइल मेडिकल टीम कॉल करने पर लोगों के घर पर सभी सेवाएं देगी। patna शहरी क्षेत्र में सात mobile medical team door step चिकित्सा सेवा देगी। साथ ही आपको बता दें कि patna जिले में होम आइसोलेशन वाले मरीजों की ऑनलाइन देखभाल के लिए मोबाइल ऐप तैयार किया गया है। हीट कोविड मोबाइल ऐप पर सभी मरीजों का डाटा अपलोड होगा। कोविड कंट्रोल रूम और टेलीमेडिसिन सेंटर पर मरीजों के दर्ज डाटा के आधार पर प्रतिदिन कॉल कर स्वास्थ्य की जानकारी अपडेट किया जाएगा। बड़ी खबर, बीपीएससी के पांच रिजल्ट पर ग्रहण, जनवरी के परीक्षा मुश्किल, दो तीन अधिकारियों को छोड़ चालीस कर्मचारी कोरोना की चपेट में, सड़सठवीं पीटी अप्रैल तक। जी हाँ, Bihar लोक सेवा आयोग से जुड़े विभिन्न एग्जाम की तैयारी करने वाले कैंडिडेट्स असमंजस में है कि परीक्षाएं कब होगी और कब रिजल्ट आएगा, सड़सठवीं पीटी परीक्षा कब होगी, छियासठवीं की मेंस का रिजल्ट कब आएगा, ऑडिटर पीटी का रिजल्ट कब आएगा और सहायक ऑडिटर अफसर की परीक्षा कब होगी। लेकिन कोरोना की तीसरी लहर ने बीपीएससी के बेली रोड के ऑफिस में कार्यरत अधिकारियों को और कर्मियों को अपनी चपेट में ले लिया है। आयोग के दो तीन अधिकारियों को छोड़ लगभग 40 स्टाफ कोविड पॉजिटिव पाए गए हैं। इसका आयोग के कामकाज पर काफी बुरा असर पड़ रहा है। खुद परीक्षा नियंत्रक अमरेंद्र कुमार के भी फिर से कोविड पॉजिटिव होने की जानकारी मिली।
है।
आयोग चाहता है कि सड़सठवीं पीटी की परीक्षा अप्रैल तक जरूर हो जाए। हालांकि आयोग अपनी बैठक के बाद ही इसकी तारीख निश्चित करेगा। कोरोना की स्थिति को देखते हुए इन परीक्षाओं की तिथि तय होगी। बड़ी खबर, नए संक्रमण में देश के टॉप टेन राज्यों में Bihar, संक्रमण की रफ्तार बढ़ी तो सात दिनों में टॉप फाइव में होगा शामिल, संभल कर रही है। जी हाँ, संक्रमण के नए मामले में Bihar देश के टॉप टेन राज्यों में शामिल हो गया है। एक दिन में सबसे ज्यादा नए मामलों के साथ राज्य नौवें स्थान पर है। आठवें नंबर पर राजस्थान है, जबकि Bihar राजस्थान से मात्र एक सौ सतासी केस पीछे है। Bihar में संक्रमण की रफ्तार इसी तरह बढ़ती रही तो आने वाले सात दिनों में टॉप फाइव में शामिल हो जाएगा। patna सहित राज्य के ग्यारह जिलों में जिस तरह से कोरोना का खतरा बढ़ रहा है, उसके हिसाब से राज्य के आंकड़े बढ़ जाएंगे।